वाट्स आप एवरिबड़ी कैसे हैं आप सब स्वागत है आपका हमारी इस न्यू वीडियो मेर आज इस वीडियो में बात करने वाला हूँ कि आप अपनी हाइट को कैसे इंक्रीज कर सकते हैं कैसे बढ़ा सकते हैं आप अपनी हाइट को आज की इस दुनिया में हाइट की बहुत ही जादा इंपोर्टेंस है अगर आपकी हाइट कम है तो आपको कापी सारे लोगों के सामने शल्मिंदा होना पड़ सकता है और एक अच्छी सहत के साथ साथ आपको एक अच्छी हाइट क ्यां की बीजरूरत होती है जब हम किसी चीज में जाते हैं जैसे आर्मी में लाइने में तो जो हां पर भी हाइट की बहुति जादा इंपोर्टेंस होती है और हाइट मैं åt drugs करते हैं की सी इतनी खास नहीं लगती तो आज मैं आपको कुछ ऐसी टिप्स बताने वाला हूं जो सच में ग्रो जिससे आप खुद्रती ग्रो कर सकते हैं अपनी हाइट को और काफी सारी लोग इस चीज़ के ऊपर वीडियो बनाते कि भाई तीन दिन मैं हाइट बढ़ा दूआ तीन सेंटर मीटर बढ़ा दूआ ये कर दूआ वो कर दूआ सब यार ठगी बाजी है कोई बोलता कि भाई मैं आधे घंटे के अंदर एक हाइट बढ़ा दूँ कैसे बढ़ा दोगे भाई जो चीज़ कुदरत के हाथ में है तो उस चीज़ को कोई इंसान बिल्कुल भी नहीं कर सकता अपने हाँ खुद से क्रेटिविटी नहीं कर सकता यार ये चीज़ हाँ आप अपनी तरफ से पूरा अपना 100% दो हाइड बढ़ाने के जो चांसे होते हैं वो जादा तर 25 की एच से पहले-पहले होते हैं उससे आप पूरी कोशिश करो अपना 100% दो यार तो सबसे पहले जो टिप है वह स्लीप वैल आपको अच्छे तरीके से सोना है आपको सिरिफ तीन या चार घंटे नहीं सोना है नौर्मली आजकल क्या हो गया है कि लोग चार-चार वज़े तक तो मुबाइल ले यूज करते हैं मुबाइल चलाओ उसकी टाइमिंग बांदो अगर आप एक शोशल मीडिया यूजर है आप शोशल मीडिया चलाते हैं पसंद करते हैं तो आप नहीं खुद का टाइम बां सब्सक्राइब करते हैं तो अच्छी नीद लो अच्छी तरह सो मुबाइल अगर यूजर हो आप मुबाइल चलाना बंद कर दो सेकेंड जो हमारा पॉइंट है वो है इट वैल स्लीप वैल ओके लेकिन एट वैल आपको खाना भी अच्छा है आपको जंक फूट बिल्कुल न्यूडल चाओमीन यह चीज़े बिल्कुल भी नहीं खाने विकोज इन चीजों से तली भूनी चीजों से आपकी हाइट रुक सकती है आप अगर जितनी ज्यादा नैसे चीज़े खाओगे हरी सबजिया और जितनी ज्यादा कुदरती चीज़े खाओगे उतना ही आपके आपके फायदा है थ्यार जो हमारा पॉइंट है वह देली बेसी पर एक्ससाइज करना बहुत जरूरी है लेकिन उसके साथ ऐसी एकसे साइज करना जो आपकी हाइट को ग्रो करें अब वह कौन सी अकसाइज है नमबर बन स साइकली करना लटकना किसी जब आप जिम जाते हो तो कम से कम 10-15 मिनिट आप खाली लटके रहो रणिंग करना, स्टैचिंग करना, लटकना, या फिर दोडना, या फिर साइकलिंग करना इन चीजों से आपकी हाइट बरने ही काफी ज़्यादा चांस होते हैं और ये चीज़ें आपको डेली बेसिस पर करनी है ऐसा नहीं कि आप एक दो दिन कर रहे हैं, हफते में एक दो बार करे हैं तो डेली बेसिस पर आपको एकसरसाइज करनी है अपनी हाइट गरो करने के लिए और फॉर्थ जो हमारा पॉइंट है वो ये है कि आप सीधे बैठें अगर आप ऐसे जुकर बैठते हैं तो इससे आप भी हाइट रुख सकती है इससे आपको काफी जादा हानी भी हो सकती है आपके बोडी में इसलिए जब भी आप किसी ओफिस में जाते हो या किसी ओफिस में बैठते हो इन सब छोटी-छोटी चीजा, ये छोटी-छोटी चीजे बाद में बहुत ज़्यादा बडी बन जाती है इसलिए आपको इन सब चीजों का रहे हैं फिट्ट जो हमारा पॉइंट है वो यह है कि आपको गेम्स खेलनी है, आपको खेल-खेलने हैं जैसे की cricket, football, कुछ ऐसे खेल खेलने हैं जिससे आपकी body हमेशा चलती रहे, जिससे आपका शरीर के अंदर टूट-फूट होती रहे, कुछ ऐसी game खेलने हैं जिससे आपका पुरा शरीर हिल जाए, मतलब आपकी body ना हिलती रहनी चाहिए, आप एक जगा पड़े नहीं रे सकत आपको कुछ ऐसी गेम्स खेलने हैं कुछ ऐसे खेल खेलने जिससे आपके शारी दिख रहा है आपके शृरीर पूट हूती में और इन सब खुदरती चीजे करने से हृईफ इन भाण क मैं यह नहीं कहा m बहुत जाएगी झाल झाल